Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे यूनिट दो, ठीक है, इकाई दो है आपका, और हम पढ़ रहे हैं बीएससी सेकंड ईयर, वो sorry first year, BSc second semester है आपका, ठीक है, और पार्ट आपका कौन सा है, पार्ट वन, ठीक है, BSc second semester part one BSc में हम केमिस्ट्री का अब तक हमने चार क्वेश्चन एक एक करके डिस्कस कर लिए हैं। हम बात कर रहे हैं लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन की, ठीक है, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन। इससे पहले आप एक से चार तक पढ़ लें, उसके बाद अगर आप इसको देखेंगे तो ये आपको अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। अमीनो अम्ल इससे पहले भी पढ़ा जा चुका है। तो अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और इसकी साइट है W W dot paper hacker dot in पर जाकर आपको वहाँ से बहुत सारा मटेरियल मिल जाएगा। किसी भी वीडियो का पीडीएफ फॉर्म चाहिए या प्लेलिस्ट है और नोट्स भी सब आपको वहाँ पर मिल जाएगा। आप W W dot paper hacker dot in पर जाएंगे और सर्च करेंगे, आपको बहुत सारा मटेरियल मिल जाएगा, ठीक है। चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन की। कह रहा अमीनो अम्लों के संश्लेषण में ट्रेकर विधि एवं कूप विधि का वर्णन कीजिए, ठीक है। कौन कौन सी विधि? स्ट्रेकर विधि और कूप विधि, ठीक है। दूसरा या अथवा किस तरह से पूछ सकता है, अमीनो अम्ल क्या होते हैं। सबसे पहले ये बताना कि अमीनो अम्ल क्या होते हैं, इसको हमने पहले पढ़ लिया है। कह रहा है इनके बनाने की विधियां तथा गुणों का वर्णन कीजिए। इनके बनाने की विधियां यही आपकी स्ट्रेकर विधि और कूप विधि, इन्हीं के बारे में बताना है, ठीक। बा ये आपका कौन सा है, आ, ठीक है, अथवा आ के साथ में इसके बदले ये पूछ सकता है। दूसरा कौन सा आपका कह रहा है आवश्यक अमीनो अम्ल क्या होते हैं, एसेंशियल अमाइनो एसिड क्या होते हैं, जो कि हमारे लिए आवश्यक होते हैं, ठीक है। तो कह रहा है अमीनो अम्लों का शरीर क्रियात्मक महत्व पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। शरीर क्रियात्मक महत्व पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो ये आपके यहाँ पर पूछे गए हैं आ बा सा, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे आ, ठीक है, अमीनो अम्ल, अमीनो अम्ल, अमाइनो एसिड्स क्या होते हैं। तो ये आपके बेकार्बनिक यौगिक होते हैं। क्या होते हैं ये? बेकार्बनिक यौगिक होते हैं, जिनमें क्या होता है, एक अमीनो समूह होता है तथा दूसरा आपका कौन सा होता है, कार्बोक्सिलिक समूह होता है। क्या होता है? कार्बोक्सिलिक समूह होता है, ठीक है। एक क्या लगा होगा आपका NH2 और दूसरा क्या लगा होगा आपका कार्बोक्सिलिक समूह, ठीक है, COOH, ठीक, NH2 और COOH समूह लगा होगा। अर्थात इनमें दो क्रिया का दो क्रियाकारी समूह होते हैं, जैसे एमीन एसिटिक अम्ल। क्या होता है? एमीन एसिटिक अम्ल। ये आपका हो गया एक क्रियाकारी समूह, और दूसरा कौन सा हो जाएगा आपके ये COOH वाला, ठीक है। तो NH2 और COOH ये दोनों आपके क्रियाकारी समूह होते हैं, ठीक है, इन पर ही रिएक्शन होती है। ये अल्फा अमीनो एसिटिक अम्ल है। क्या है? अल्फा अमीनो एसिटिक अम्ल है।
अमीनो समूह की स्थिति के अनुसार ये अल्फा, बीटा और गामा आदि अमीनो अम्ल कहलाते हैं, ठीक है। अल्फा होगा, अल्फा अमीनो अम्ल हो सकता है आपका, बीटा अमीनो अम्ल हो सकता है और गामा अमीनो अम्ल होता है। मतलब कि जो आपका फंक्शनल ग्रुप लगा है वो अगर पहले कार्बन पर लगा हुआ है, ठीक है, फंक्शनल ग्रुप के पहले कार्बन पर अगर आपका अमीन लगा हुआ है तो क्या हो जाएगा आपका अल्फा अमीनो एसिड, दूसरे कार्बन पर लगा हुआ है तो क्या हो जाएगा आपका बीटा, और तीसरे पर लगा हुआ है तो क्या हो जाएगा आपका गामा हो जाएगा, ठीक है। कह रहा अमीनो अम्ल बनाने की विधियाँ, प्रिपरेशन ऑफ अमाइनो एसिड्स कैसे करेंगे, तो सबसे पहले बात कर रहा है गैब्रियल थैलामाइड संश्लेषण, गैब्रियल थैलामाइड संश्लेषण, ठीक है, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, गैब्रियल थैलामाइड संश्लेषण। तो इसमें क्या होता है, कह रहा है हेलो एस्टर को पोटेशियम थैलामाइड, किसके साथ में, पोटेशियम थैलामाइड के साथ अभिक्रिया कराने के बाद प्राप्त पदार्थ का जल अपघटन कर देते हैं। क्या कर देते हैं, पहले तो आपको क्या लेना है, कोई हेलो एस्टर लेना है, ठीक है, जिसको किसके साथ ट्रीट करना है, पोटेशियम थैलामाइड के साथ अभिक्रिया कराते हैं। उसके बाद क्या कर देते हैं, उसका जल अपघटन कर देते हैं, ठीक है। तो ये आपका हो गया पोटेशियम थैलामाइड, क्या है ये आपका है पोटेशियम थैलामाइड, ठीक है। यहाँ पर ये आपका क्या लगा हुआ है, पी, पी ओ सॉरी के, इसलिए हो जाएगा पोटेशियम थैलामाइड। यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा बी आर, तो क्या हो जाएगा ब्रोमीन थैलामाइड, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी हो जाएगा उसी के अनुसार इसका नाम हो जाएगा। ये आपका क्या होता है थैलामाइड, ठीक है, इतना वाला। तो क्या है पोटेशियम थैलामाइड, और ये आपका क्या है हेलो एस्टर, ठीक है। तो इसकी रिएक्शन करा दोगे तो यहाँ से क्या निकल जाएगा, यहाँ से Cl और K आपका क्या निकल जाएगा, के सी एल बाहर निकल जाएगा, ठीक है। Cl और K आपका बाहर निकल जाएगा और ये वाला कार्बन जाके नाइट्रोजन से सीधे ऐसे ही लग जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखो N और C H two C double O H C double O C two H five, तो ये यहाँ से आपका इतना बन जाएगा। इसके बाद क्या करना है, इसका जल अपघटन कराना है। क्या कराना है, जल अपघटन करा देना, ठीक है। यानी कि जल के साथ में रिएक्शन करेंगे तो क्या मिलेंगे, इसको प्रोटॉन मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इसका आप अगर आप जल अपघटन करा दोगे, मान लो यहाँ पर मैंने क्या लिख दिया ओ OH और H, ठीक है, ये जल को इस तरह से लिख दिया, और यहाँ पर भी लिख दो आप ओ OH और H। तो जल अपघटन कराने पर ये बॉन्ड आपका टूट जाएगा, OH इसके साथ में चला जाएगा, इसका OH इसके साथ में, एक हाइड्रोजन यहाँ से इसके साथ में चला जाएगा और दूसरा हाइड्रोजन इसके साथ में, तो NH2 CH2 COOH क्या बन जाएगा आपका, ये बाहर निकल जाएगा NH2 CH2 और आपका COOH इतना बाहर निकल जाएगा, और इसकी जगह पे क्या हो जाएगा, कार्बन पे यहाँ पर COOH हो जाएगा, क्या हो जाएगा आपका COOH हो जाएगा दोनों तरफ, दोनों तरफ। तो ये बन जाएगा आपका, क्या बन जाएगा ये इस तरह से, ठीक है। यहाँ पर भी सी डबल एच हो जाएगा, यहाँ पर भी हो जाएगा, बकाया ये क्या आ जाएगा आपका अमीनो एसिटिक अम्ल, क्या हो जाएगा अमीनो एसिटिक अम्ल। ये आपका NH2 है, CH2 और C double O H, N H two C H two C double O H, इसे कहते हैं अमीनो एसिड। और ये आपका क्या मिल जाएगा, एक अल्कोहल मिल जाएगा, ठीक है, एथिल अल्कोहल। ये था, था आपका जिब्रेलिक, ठीक है।
गैब्रियल थैलामाइड संश्लेषण। दूसरा आपका कह रहा है स्ट्रेकर संश्लेषण, क्या है? स्ट्रेकर संश्लेषण, स्ट्रेकर सिंथेसिस। कह रहा है एल्डिहाइड को हाइड्रोजन, कोई भी आपको एल्डिहाइड लेना है उसको क्या करना है, हाइड्रोजन साइनाइड तथा अमोनिया के साथ क्रिया कराने पर, हाइड्रोजन साइनाइड, ठीक है, एच सी एन, और किसके साथ, अमोनिया के साथ क्रिया कराने के फलस्वरूप प्राप्त एमिनोनाइट्रिल का जल अपघटन करने पर, क्या करने पर, जो आपको मिलेगा अमीनो नाइट्रिल उसका क्या कर देना, जल अपघटन कर देना है, ठीक है। तब क्या बनेगा आपका, अमीनो एसिड बनेगा। तो ये आपका क्या हो गया, कोई एल्डिहाइड हो गया, ठीक है, एसिटाल्डिहाइड। अब क्या है, इसकी रिएक्शन किसके साथ करानी है, पहले हाइड्रोजन साइनाइड के साथ में करा देनी है, ठीक है। जब हाइड्रोजन साइनाइड के साथ इसकी रिएक्शन करा दोगे तो क्या हो जाएगा, ये वाला हाइड्रोजन इसमें कंबाइन हो जाएगा और क्या बना लेगा आपका सी एच थ्री और सी एच ब्रैकेट में ओ एच और बाहर क्या आ जाएगा आपका सी एन, यानी कि ये वाला हाइड्रोजन इसके साथ में आ जाएगा, ठीक है, ओ के साथ में, और यहाँ पर एक ब्रैकेट में क्या हो जाएगा ओ एच, ठीक। तो ये बन जाएगा C H three C H O H. ये वाला कहाँ से आया आपका, ये वाला हाइड्रोजन आपका कहाँ से आया, यहाँ से आया, ठीक है, ऑक्सीजन तो इसके वाला है, और ये सी एन बाहर लग जाएगा। इसके बाद क्या कराना है, ये जो आपका बनेगा साइनोहाइड्रिन, इसकी रिएक्शन आप एन एच थ्री के साथ करा दो, अमोनिया के साथ, ठीक है। तो अमोनिया के साथ इसकी रिएक्शन कराने पर क्या होगा, यहाँ से देखो क्या निकलेगा, सी एच थ्री और आपका ये जो ओ एच ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है, ओ एच ग्रुप लगा हुआ है, ये ओ एच ग्रुप आपका बाहर चला जाएगा, ठीक है, ओ एच ग्रुप क्या चला जाएगा, बाहर चला जाएगा, ठीक है। और यहाँ से जो एन एच थ्री ग्रुप है ये आपका कहाँ आ जाएगा, ओ एच की जगह पे आ जाएगा, ठीक, ओ एच बाहर चला जाएगा और एन एच थ्री कहाँ आ जाएगा, ओ एच की जगह पे आ जाएगा। तो क्या बन जाएगा ये C H three C H भी होगा यहाँ पर, C H three C H और एन एच थ्री और सी एन, ये बन जाएगा अमीनो अमीनो नाइट्रिल। इसका क्या कर देना है, फिर से जल अपघटन कर देना है, क्या कर देना है, जल अपघटन। जब जल अपघटन करोगे तो यहाँ से एन एच थ्री बाहर निकल जाएगा, ठीक है, ये जो सी एन ग्रुप लगा हुआ है इससे एन एच थ्री बाहर निकल जाएगा, ठीक है, माइनस। तो जल अपघटन करने पर मान लो ये कार्बन से क्या लगा हुआ है आपका, नाइट्रोजन लगा हुआ है, क्या लगा हुआ है, नाइट्रोजन। तो इसका जल अपघटन कैसे करेंगे, ठीक है, मान लो यहाँ पर क्या ले लिया ओ एच और इधर एच, और यहाँ पर ले लिया हमने ओ और इसके दोनों हाइड्रोजन बाहर, तो ये क्या बन जाएगा आपका एन एच थ्री बाहर निकल जाएगा, ठीक है, एन एच थ्री, और ये क्या बन जाएगा सी डबल ओ एच, क्या बन जाएगा बाहर वाला सी डबल ओ एच बन जाएगा। इसी को कहेंगे अल्फा अमीनो प्रोपियोनिक अम्ल, अल्फा अमीनो प्रोपियोनिक अम्ल, ठीक है। तो ये तो आपकी सेकंड संश्लेषण है जिसको कहते हैं स्ट्रेकर संश्लेषण, ठीक है, जो कि आपको याद रखना है। नेक्स्ट आपका थर्ड आ जाता है कूप संश्लेषण। क्या, कूप संश्लेषण, कूप संश्लेषण, कूप सिंथेसिस कह रहा है अल्फा कीटोप्रोपियोनिक अम्ल को NH3 के साथ, किसके साथ, NH3 के साथ क्रिया कराने पर, क्रिया कराने के बाद प्राप्त इमीन, क्या मिलेगा यहाँ पर, इमीन मिलेगा। उसका क्या कर देना, उत्प्रेरक अपचयन करने पर, क्या किसी उत्प्रेरक के साथ उपस्थिति में उसका अपचयन कर देंगे, ठीक है।
तो सबसे पहले हमने क्या लेना है, अल्फा कीटो प्रोपियोनिक अम्ल। क्या लेना है, अल्फा कीटो, यानी कि अल्फा कार्बन पर आपका एक कीटो पोजीशन लगी होगी, ठीक। तो इसकी रिएक्शन किसके साथ में करा देनी है, पहले N H, N H three के साथ में, अमोनिया के साथ। जब अमोनिया के साथ में इसकी रिएक्शन कराओगे तो यहाँ से क्या हो जाएगा, जल बाहर निकल जाएगा, ठीक है। ये जो ऑक्सीजन है ये अमोनिया के दो हाइड्रोजन के साथ में बाहर निकल जाएगा, ठीक है। ये N और ये H, ये दो हाइड्रोजन को लेके बाहर निकल जाएगा H2O की फॉर्म में, और बकाया यहाँ पर क्या आ जाएगा, NH जो बचा हुआ है आपका इतना भाग, वो यहाँ पर आपका लग जाएगा आके, ठीक है, ये लग गया। इसी फॉर्म को क्या कहते हैं, इमीन फॉर्म कहते हैं, ठीक है। क्या बन गया ये आपका, इमीन बन गया। अब देखो इमीन का क्या करना है, उत्प्रेरक अपचयन करना है, ठीक है। पीडी क्या है आपका, कैटलिस्ट की तरह काम करेगा। यहाँ पर अपचयन क्या है, H2O के साथ में, ठीक है। H2O का जुड़ना आपका क्या क्या कहलाता है, अपचयन कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो दो H2O दे रखे हैं, इनको हमें क्या करना है, इसमें ऐड करना है। तो ये कहाँ पर ऐड होंगे जाके, यहाँ पर देखो कार्बन दे रखा, कार्बन सिंगल बॉन्ड कार्बन, चार बॉन्ड है, तो यहाँ से दो हाइड्रोजन आएंगे और ये वाला बॉन्ड आपका टूट जाएगा, ठीक है। ये वाला बॉन्ड आपका टूटेगा, सॉरी ये बॉन्ड आपका टूटेगा। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, मान लो यहाँ पर क्या आ गया माइनस का चार्ज, यहाँ पर क्या आ गया आपका प्लस का चार्ज। अब ये जो दो हाइड्रोजन आपके यहाँ पर दे रखे हैं, हाइड्रोजन हाइड्रोजन के बीच में बॉन्ड होगा तो ये बॉन्ड भी टूटेगा। एक हाइड्रोजन पे कैसा आ जाएगा माइनस का, दूसरे पे कैसा आ जाएगा प्लस का। तो ये माइनस वाला हाइड्रोजन कहाँ आ जाएगा, प्लस वा, प्लस वाले नाइट्रोजन के पास में, ठीक है। प्लस वाला हाइड्रोजन कहाँ पहुंच जाएगा, कार्बन पे। तो क्या आ जाएगा C H three C H C double O H, और यहाँ पर क्या हो जाएगा एन एच टू। तो हो गया C H three C H C double O H, और यहाँ पर ये सिंगल बॉन्ड रहेगा, ठीक है, डबल नहीं है, सिंगल बॉन्ड है। और ये क्या हो गया आपका NH2। इसको कहते हैं अल्फा अमीनो प्रोपियोनिक एसिड। क्या कहते हैं, अल्फा अमीनो प्रोपियोनिक अम्ल कहते हैं, ठीक है। तो ये होगी आपकी थर्ड पूप सिंथेसिस, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। क्या करना है, पहले आपको कोई प्रोपियोनिक अम्ल लेना है, उसकी NH3 के साथ अपक्रिया करोगे तो यहाँ से क्या निकल जाएगा, जल बाहर निकल जाएगा। क्या बनेगा, इमीन। जब इमीन बनेगा उसका क्या करना है, उत्प्रेरक की उपस्थिति में अपचयन कर देना है, ठीक है। तो दो हाइड्रोजन आपका एक कहाँ लग जाएगा, ये बॉन्ड टूटेगा, तो यहाँ पर एक मान लो नाइट्रोजन पे प्लस आ गया और कार्बन पे कैसा आ गया, माइनस का चार्ज आ गया, या यहाँ पर आप प्लस का ले आना, यहाँ पर माइनस का, तो एक हाइड्रोजन यहाँ चला जाएगा, एक हाइड्रोजन वहाँ चला जाएगा, ठीक है। तो क्या बन जाएगा आपका, ये जो बनेगा वही होगा आपका अल्फा अमीनो प्रोपियोनिक अम्ल, ठीक है। ये थर्ड सिंथेसिस थी आपकी। फोर्थ कह रहा है एल्डिहाइड तथा कीटोन अम्ल के ऑक्सिम, क्या नंबर फोर्थ पूछ रहा है, एल्डिहाइड तथा कीटोनिक अम्ल के ऑक्सिम के अपचयन से, ठीक है। चाहे आप एल्डिहाइड ले लो या कीटोनिक अम्ल ले लो, इसका क्या करना है, ऑक्सिम, इसके जो ऑक्सिम होंगे उनका अपचयन कर देना है, ठीक। तो ये आपका क्या हो गया, C H three C double bond O C double O H, ठीक है। जिसकी रिएक्शन किसके साथ में करना है, N N H two O H, ठीक है।
हाइड्रोक्सिल एमीन के साथ में इसकी रिएक्शन कर दोगे तो यहाँ से जो कीटोन वाला जो ऑक्सीजन है ये इसके हाइड्रोक्सिल एमीन के हाइड्रोजन के साथ में बाहर निकल जाएगा और क्या बना लेगा, जल, ठीक है। ये जल की फॉर्म में यहाँ से बाहर निकल जाएगा। बचा हुआ इसका जो भाग बचा हुआ है, कौन सा बचा हुआ, NOH, ये यहाँ पर आके लग जाएगा डबल बॉन्ड से। तो ये डबल बॉन्ड से आपका क्या लग गया, NOH जो बचा हुआ था, ठीक है। बाकी क्या है आपका, नहीं, ये इस वाले कार्बन पे लगेगा यहाँ पर, वहाँ नहीं, NOH, ठीक है। ये पहले कार्बन पे नहीं लगेगा, इस वाले कार्बन पे लगेगा, दूसरे वाले पे, ठीक है। सी एच थ्री पे नहीं लगेगा, यहाँ लगेगा दूसरे वाले कार्बन पे NOH। बाकी आपका क्या है, सी डबल ओ एच। इसका क्या करना है, अपचयन कर देना। क्या कर देना है इसका, अपचयन। जैसे ही आप इसका अपचयन करोगे, अपचयन मीन्स हाइड्रोजन का जुड़ना, ठीक है। क्या हो जाता है, हाइड्रोजन का जुड़ना। तो जब ये इसमें हाइड्रोजन जुड़ेगा तो क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन आके आपका इस वाले कार्बन से लग जाएगा, तो हो जाएगा सी एच थ्री, ये सी एच थ्री और आपका सी एच, ये हाइड्रोजन आएगा और इस वाले कार्बन से लग जाएगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा सी एच। बाकी आपका N H two, N H two, ठीक है। एन एच टू कहाँ से आ गए, यहाँ पर देखो ये जो ओ एच दिख रहा है और हाइड्रोजन आएंगे वो क्या करेंगे, यहाँ का एक ओ एच के साथ में बाहर निकल जाएंगे और जल बाहर निकल जाएगा। यहाँ से क्या निकल जाएगा, जल बाहर निकल जाएगा। और बाकी और हाइड्रोजन आएंगे, जितने हाइड्रोजन की आवश्यकता पड़ेगी वो हाइड्रोजन आपको यहीं से प्राप्त होते रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका एन एच टू हो जाएगा। क्या हो जाएगा, C H N H two और सी डबल ओ एच। बाकी ये ज्यों का त्यों रहेगा। सारी कहानी कहाँ पर हो रही है, दूसरे नंबर वाले कार्बन पे। एक हाइड्रोजन यहाँ पे आ जाएगा, बकाया दो दो तीन हाइड्रोजन की आवश्यकता पड़ेगी, वो कहाँ से मिलेगा आपको, जो NOH ग्रुप है वहां से OH के साथ में एक हाइड्रोजन और जाएगा और जल को बाहर ले जाएगा, बकाया दो हाइड्रोजन और नाइट्रोजन से जाकर लग जाएंगे, तो क्या बन जाएगा NH2। क्या बन जाएगा आपका NH2 बन जाएगा, ठीक है। और यहाँ से एक बॉन्ड आपका ब्रेक हो जाएगा, ठीक है। तो ये सिंगल बॉन्ड से लगा रहा होगा NH2, और इसी को क्या कहते हैं, अल्फा अमीनो प्रोपियोनिक अम्ल, ठीक है, जो कि किससे मिला था आपका, पायरुविक अम्ल का ऑक्सिम बनाया था, ठीक है। उसी का हमने क्या कर दिया था, अपघटन कर दिया, ठीक है। फिफ्थ कह रहा है हेलो अम्ल पर अमोनियम की अभिक्रिया द्वारा, हेलो अम्ल पर किसकी अभिक्रिया करनी है, अमोनियम की अभिक्रिया करनी है, ठीक है। तो ये हेलो अम्ल आपका हो गया कोई, ये क्या है आपका एसिड, जिसमें क्या लगा हुआ है आपका क्लोरीन, जिसे कहते हैं हेलो, ठीक है, क्या हेलो, ठीक है, हेलोजन। तो इसीलिए क्या हो जाएगा अल्फा अल्फा क्लोरो एसिटिक अम्ल, तो ये हो जाएगा आपका हेलो अम्ल पर किसकी अभिक्रिया, अमोनिया की अभिक्रिया, ठीक है, अमोनिया की अभिक्रिया NH3, अमोनिया की अभिक्रिया करा दो तो क्या मिलेगा आपको, ग्लाइसिन मिलेगा, ठीक है। क्या मिलेगा यहाँ से, अमोनिया में जो, सॉरी यहाँ दो एच है और ये इसी का एच है, ठीक है। तो इसका Cl और इसका हाइड्रोजन, ये दोनों मिलके क्या बना लेंगे, HCl बाहर निकल जाएगा, ठीक है। क्या होगा, HCl यहाँ का बाहर निकल जाएगा, बाकी ये वाला जो नाइट्रोजन है इस वाले कार्बन से जुड़ जाएगा, ठीक है। तो H2NCH2COOH क्या बन जाएगा, H2NCH2COOH, इसे कहते हैं ग्लाइसिन, क्या कहते हैं, ग्लाइसिन, ठीक है। तो इसका क्या करा था, हेलो अम्ल का अमोनिया के साथ में अभिक्रिया कर दी थी, ठीक है। तो क्या बन गया था आपका, ग्लाइसिन बन गया था, जो कि क्या था, अमीनो एसिड था। प्रॉपर्टीज की अगर हम बात करें, गुण।
तो अमीनो अम्ल का जलीय विलयन लगभग उदासीन होता है। कैसा होता है? उदासीन होता है, ठीक है, क्योंकि इसमें उपस्थित NH2 group और COOH समूह विपरीत प्रकृति के होते हैं। मान लो C double O C double O कैसा होगा आपका? ऋणात्मक, और NH2 कैसा होगा आपका? ये धनात्मक प्रकृति का होगा। तो दोनों कैसे हो जाते हैं? विपरीत प्रकृति के हो जाते हैं, ठीक है। के कारण एक दूसरे को उदासीन करते हैं, ठीक है, एक दूसरे को उदासीन करते हैं और आंतरिक लवण बनाते हैं। क्या बनाते हैं? आंतरिक लवण बनाते हैं, जिन्हें उभयनिष्ठ आयन कहते हैं, ठीक है, उभयनिष्ठ आयन या उसी को हम क्या कहते हैं? ज्विटर आयन कहते हैं। इस इस पोजीशन को क्या कहते हैं? ज्विटर आयन कहते हैं, ठीक है। किसी एक ही मॉलिक्यूल में आपको दोनों आयन दिखाई दें तो वो क्या कहलाती है? वो स्टेज क्या कहलाती है? ज्विटर आयन कहलाती है, ठीक है। तो ये आपका क्या होगा? कोई अमाइनो एसिड हो गया N H two C H C double H और H two N two C H two C double O. अब देखो यहाँ जो सी डबल ओ एच था, इसमें जो सी डबल ओ एच है ये वाला क्या हो जाएगा? बाहर निकल जाएगा, क्योंकि ये क्या है? अम्ल है। अम्ल में क्या होता है? हाइड्रोजन रिलीज करने की क्षमता होती है, और ये क्या है आपका NH2। यहाँ से जो हाइड्रोजन रिलीज होगा वो कहाँ जाएगा? NH2 के पास में, और क्या बना लेगा? NH3 बना लेगा, ठीक है। क्या बना लेगा? NH3 बना लेगा। आ, रुको रुको एक मिनट, NH2 यहाँ पर N दो नहीं है ना, N H two C H two C double O minus. अब ये सी डबल ओ अभी बाहर निकल गया। अब ये क्या होगा? अगली स्टेप में इसके साथ में जुड़ जाएगा तो क्या बना लेगा? NH3। यहाँ पर क्या बना लिया इसने? NH3 बना लिया, C H three C double O minus, ठीक है। यहाँ पर ये बाहर निकला, अगले स्टेप में क्या होगा? ये आकर यहाँ पर जुड़ जाएगा NH2 के साथ में और NH3 बना लेगा। इसी को कहते हैं उभयनिष्ठ आयन, ठीक है। क्या कहते हैं? उभयनिष्ठ आयन या ज्विटर आयन। कह रहा अमीनो अम्ल के प्रबल अम्लीय विलयन में विद्युत प्रवाहित करने पर वह कैथोड की ओर, कहाँ? कैथोड की ओर, तथा प्रबल क्षारीय विलयन में वह एनोड की ओर चला जाता है, ठीक है। किसमें? जब आप अमीनो अम्ल के प्रबल अम्लीय विलयन में क्या करोगे? विद्युत प्रवाहित करोगे तो कैथोड की ओर चला जाएगा, और इसके विपरीत अगर प्रबल क्षारीय विलयन में वह कहाँ चला जाएगा? एनोड की ओर चला जाएगा। यदि विलयन का पीएच मान इस प्रकार से समायोजित कर लें या एडजस्ट कर लें कि अमीनो अम्ल ना कैथोड की ओर जाए और ना ही एनोड की ओर जाए, ठीक है। अपने हिसाब से अगर हम पीएच मान बैलेंस कर लें, एडजस्ट कर लें कि जो हमारा अमीनो अम्ल है वो ना तो आपका कैथोड की ओर जाए ना ही एनोड की ओर जाए, तो क्या होता है? तो इस पीएच को उस अमीनो अम्ल का आइसोइलेक्ट्रिक बिंदु कहते हैं। क्या कहते हैं? आइसोइलेक्ट्रिक बिंदु। ये टर्म आपको याद रखनी है, ठीक है। आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट किसे कहते हैं? तो उसी को क्या कहते हैं हम? आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट कहते हैं, ठीक है। जब अमीनो अम्ल आपका ना तो कैथोड की ओर जाए और ना ही एनोड की ओर जाए। सी डबल ओ एच समूह के कारण अभिक्रियाएं, इसमें सी डबल ओ एच समूह पाया जाता है जिसके कारण कौन कौन सी अभिक्रियाएं देखने को मिलती हैं वो यहाँ पर दिखाई गई हैं। अमीनो अम्ल के साथ अमीनो अम्ल क्षार के साथ लवण, अल्कोहल के साथ एस्टर, PCl5 के साथ क्या बनाते हैं, अम्ल क्लोराइड और अमोनियम लवण के द्वारा एमाइड बनाते हैं, ठीक है। तो ये याद रखना है, ठीक है। अमीनो अम्ल क्षार के साथ में क्या बनाते हैं, लवण, और अल्कोहल के अल्कोहल के साथ में क्या बनाते हैं आपके एस्टर। PCl5 के साथ में क्या बनाते हैं, अम्ल क्लोराइड, क्या अम्ल क्लोराइड, और अमोनियम लवण के साथ क्या बनाते हैं, एमाइड बनाते हैं, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, सोडियम लवण, ठीक है, N H two C H two C double O N A, ठीक है। तो यहाँ ये क्या है, यहाँ पर हाइड्रोजन को हटाकर Na आ गया, तो ये क्या बन गया, इसका लवण बन गया। दूसरा क्या है, अम्ल क्लोराइड, यहाँ पर क्या है, ये जो है आपका यहाँ पर होना क्या चाहिए था, सी डबल ओ एच होता, तो सी डबल ओ एच से यहाँ से ओ एच निकल गया है, इसकी रिएक्शन एच सी एल के साथ में हुई होगी, तो यहाँ से ये ओ एच और एच क्या हो गया, सी डबल ओ, ये एच टू ओ बाहर निकल गया होगा यहाँ से, और ये सी एल जाके इससे लग गया होगा, ठीक है। तो ये आपका क्या बन गया, अम्ल क्लोराइड बन गया। और एस्टर, एस्टर कब बनेगा, N H two C double O C two H five, ठीक है, N H two C double O C two H five, इसकी रिएक्शन हो गई होगी, ठीक है, सी टू एच फाइव। तो ये एथिल ग्लाइकोस ग्लाइसोनेट भी बन जाता है, इसी को कहते हैं एथिल ग्लाइसोनेट, ठीक है, एस्टर को। अमाइड, अमाइड कब बनता है, जब हम क्या करते हैं, अमोनियम लवण के साथ में रिएक्शन कर देते हैं, तो N H two C H two और C double O N H two, तो यहाँ पर आपका एक एन एच टू ग्रुप और लग जाता है, और इसी को कहते हैं अमाइड, क्या कहते हैं, अमाइड कहते हैं, ठीक है। दूसरा है डीकार्बोक्सिलीकरण, डीकार्बोक्सिलीकरण, ठीक है। तो सोडा लाइम या बेरियम हाइड्रोक्साइड क्या होता है, बी ए ओ एच का होल ट्वाइस, ठीक है, बेरियम हाइड्रोक्साइड के साथ गर्म करने पर अमीन अम्ल कार्बन डाइऑक्साइड का एक अणु खोकर अमीन बनाता है। बेरियम सोडा लाइम या बेरियम हाइड्रोक्साइड के साथ में इसको अगर आप गर्म करोगे तो ये क्या कर लेगा, एक सी ओ टू बाहर निकाल देगा और क्या बना लेगा, अमीन बना लेगा, ठीक है। क्या बना लेता है, अमीन बना लेता है। तो किस तरह से बनेगा, ये आपका क्या आ गया, ये आपका आ गया अमीन, ठीक है। अब इसमें क्या, इसको क्या करना है, इसको किसके साथ में, बेरियम हाइड्रोक्साइड या या क्या कहते हैं इसको सोडा लाइम, इसके साथ ट्रीट करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये सी ओ टू बाहर निकाल देगा, ठीक है। तो ये आपका सी एच थ्री और एन एच टू, क्या सी एच थ्री यहाँ से एक हाइड्रोजन आएगा और यहाँ लग जाएगा, तो सी एच थ्री और एन एच टू बना लेगा, और यहाँ से ये जो सी ओ टू है ये किसके साथ में चला जाएगा, बी ए सी ओ टू, ठीक है, B A C O three नहीं सी ओ टू, और एक आपका एच टू ओ बाहर निकल जाएगा, ठीक है। दो <clears throat> यहाँ पर दो हाइड्रोजन है, दो ही ऑक्सीजन है, ठीक है, दो हाइड्रोजन और दो ही ऑक्सीजन है, यहाँ के दोनों ये बाहर चले जाएंगे और बाकी क्या बच जाएगा, ये सी ओ टू और दो एच टू बन जाएंगे आपके, ठीक है। तो ये ध्यान रखना आपको क्या बन जाएगा, N H N H C H three N H two, ठीक, यहाँ सी एच टू है, एक हाइड्रोजन आपका यहाँ पर आ जाएगा और एक हाइड्रोजन यहाँ पर आ जाएगा एन एच थ्री के पास में, बी ए सी ओ टू बन जाएगा और एच टू आपका बाहर निकल जाएगा।
थर्ड कह रहा है अपचयन सोडियम और एल्कोहल लवण, सोडियम और एल्कोहल लवण L I L H four जिसे लिथियम हाइड्राइड कहते हैं, द्वारा अपचय अपचयन पर अमीनो अम्ल अनुरूप अमीनो अल्कोहल बनाते हैं, ठीक है। अमीनो अम्ल क्या करते हैं, अनुरूप अमीनो अल्कोहल बनाते हैं, ठीक है, अपने ही समान। तो इस, ये सो lithium hydra lithium aluminium hydride के साथ इसकी रिएक्शन करा दो N H two C H two C double H, ये आपका क्या हो गया, कोई अमीनो एसिड हो गया, ठीक है। क्या है, अमीनो अम्ल है। जब इसकी रिएक्शन कराते हैं तो क्या बनता है, अमीनो अल्कोहल, ठीक है। बाकी सब सेम रहेगा, C N H two C H two C H two और ये ओ एच लग जाएगा, तो क्या बन जाएगा, अमीनो अल्कोहल आपका यहाँ से बन जाएगा, ठीक है। सेकंड कह रहा है अमीनो समूह के कारण क्रियाएं, जो आपका अमीनो समूह होता है एन एच टू, इसके कारण कौन कौन सी क्रियाएं आपको देखने को मिलती हैं। अभी तक तो थी सी डबल एच यानी कि कार्बोक्सिलिक समूह के कारण अब क्रियाएं, अब किसके कारण देखनी है, अमीन सम, अमीनो समूह यानी कि एन एच टू के कारण, ठीक है। तो लवण का बनना, किसका बनना, लवण का बनना। प्रबल का अकार्बनिक अम्लों के साथ लवण बनाते हैं। अमीनो अम्ल क्या करते हैं, प्रबल अकार्बनिक अम्लों के साथ में लवण का फॉर्मेशन करते हैं। तो ये क्या है आपका N H two C H two C double H, कोई अमीनो एसिड है। क्या है आपका, कोई अमीनो एसिड। इसकी रिएक्शन कर दो किसके साथ में, अम्ल के साथ में, प्रबल अम्ल के साथ में, ठीक है। कैसा है, अकार्बनिक प्रबल अम्ल है। इसके साथ रिएक्शन करने पर क्या बनेगा आपका, क्या बनाते हैं, लवण बनाते हैं। तो यहाँ से हाइड्रोजन यहाँ चला जाएगा आपका और Cl बाहर रह जाएगा, तो C double O H C H three और एन एच थ्री और ये आपका क्या आ जाएगा, सी एल माइनस, क्या आ जाएगा, सी एल माइनस। तो यहाँ पर ये सी एच थ्री नहीं होगा, ये होगा आपका सी एच टू, ठीक है। क्या है, C H two, C double O H C H two N H three और सी एल माइनस। इसी को कहते हैं ग्लाइसिन हाइड्रोक्लोराइड। क्या कहते हैं, ग्लाइसिन हाइड्रोक्लोराइड कहते हैं। थर्ड कह रहा है आपका नाइट्रस अम्ल की क्रिया, किसकी, नाइट्रस अम्ल की क्रिया H N O two, H N O two, ये हो गया आपका नाइट्रस अम्ल। इसकी क्रिया हाइड्रोक्सी अम्ल बनाते हैं। जब नाइट्रस अम्ल की क्रिया कराते हैं तो क्या बनता है, हाइड्रोक्सी अम्ल बनता है। क्या बनता है, हाइड्रोक्सी अम्ल। ये आपका कोई एसिटिक एसिड है। इसकी रिएक्शन नाइट्रिक हाइड्रो किसके साथ करनी है, नाइट्रस अम्ल के साथ में करनी है। जब नाइट्रस अम्ल के साथ में इसकी रिएक्शन करोगे तो क्या बन जाएगा, यहाँ जो नाइट्रोजन है, एक नाइट्रोजन ये और दूसरा नाइट्रोजन ये, ये वाला, ये दोनों आपका नाइट्रोजन की फॉर्म में बाहर निकल जाएंगे, ठीक है, नाइट्रोजन की फॉर्म में बाहर निकल जाएंगे। बच क्या गया यहाँ से, अब बचा एच ओ टू, क्या बचा यहाँ पर, एच ओ ओ, इतना बच गया आपका। अब देखो यहाँ पर क्या है आपका सी एच टू, यहाँ पर क्या ये नाइट्रोजन बाहर निकल गया, क्या बचा, सी एच टू बच गया और सी डबल एच बच गया। और बाकी ये जो ओ ओ एच है, ये एक ओ एच यहाँ से कहाँ चला जाएगा, इस वाले कार्बन के साथ में, ठीक है। तो सी एच टू ओ एच बन जाएगा, क्या बन जाएगा, सी एच टू ओ एच बन जाएगा। और बाकी आपका एक ओ यहाँ पर बचा हुआ, दो हाइड्रोजन ये, ये एच टू ओ की फॉर्म में आपके बाहर निकल जाएंगे, ठीक है। तो ये बन जाएगा आपका ग्लाइकोलिक अम्ल, क्या बन जाएगा, ग्लाइकोलिक अम्ल, C H two O H C double O H, C H two O H C double O H, ठीक। फोर्थ कह रहा है आइसोसाइनाइड अभिक्रिया, आइसोसाइनाइड अभिक्रिया।
आइसोसाइनाइड अपक्रिया में क्या होता है, ये आपका कोई अमीनो अम्ल क्या है, अमीनो अम्ल है, जिसकी रिएक्शन किसके साथ में रही है, C H C L three के, ठीक है, सी एच सी एल थ्री, ठीक है, जिसे क्लोरोफॉर्म कहते हैं, और के ओ एच की उपस्थिति में, सी एच सी एल थ्री के साथ के ओ एच की उपस्थिति में जब आप रिएक्शन करोगे तो क्या बनेगा आपका, C double O H C H two N C और थ्री के सी एल बाहर निकल जाएंगे और थ्री ही एच टू ओ बाहर निकल जाएंगे। तो यहाँ पर क्या करना है आपको, तीन से मल्टीप्लाई कर देनी, ठीक है, कितने से, तीन से मल्टीप्लाई कर दोगे आप के ओ एच में, तो यहाँ से ये तीन के ओ, तीन के और तीन सी एल आपके बाहर निकल जाएंगे, थ्री के सी एल, ठीक है। यहाँ क्या बचेगा, तीन ही आपके ऑक्सीजन है और तीन ही क्या है आपके हाइड्रोजन है, तीन ही क्या है ऑक्सीजन और तीन ही हाइड्रोजन। तो यहाँ से तीन ही एच टू ओ आपके बाहर निकल जाएंगे, ठीक है, तीन एच टू ओ आपके बाहर निकल जाएंगे, ठीक है। तो इसमें हाइड्रोजन कितने हो गए आपके छः, ऑक्सीजन कितने हो गए आपके तीन, तो हाइड्रोजन आपके तीन यहाँ से मिल जाएंगे, तीन यहाँ से मिल जाएंगे हाइड्रोजन, और एक यहाँ से मिल जाएगा और दो यहाँ से, तीन छः हो गए, तो छः हाइड्रोजन इस तरह से बाहर निकल जाएंगे। और ऑक्सीजन कितने आपके तीन, तो तीन ऑक्सीजन ये हैं आपके, इसमें से ऑक्सीजन कोई बाहर नहीं निकलेगा, ठीक है। तो ये क्या बन जाएगा आपका अम्ल आइसोसाइनाइड, अम्ल आइसोसाइनाइड क्या बन जाएगा, अम्ल आइसोसाइनाइड बन जाएगा, ठीक है, आइसोसाइनाइड के साथ अपक्रिया कराने पर। बा, ठीक है, बा में क्या पूछा था, आवश्यक अमीनो अम्ल, ठीक है, बा कह रहा था साड़ी, आवश्यक अमीनो अम्ल कौन कौन से आवश्यक अमीनो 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 अम्ल हैं जो हमारे बॉडी के लिए रिक्वायर्ड होते हैं, ठीक है। नंबर एक क्या होता है आपका ल्यूसीन, ठीक है, इसको कहते हैं अल्फा अमीनो आइसो कैप्रो कैप्रोइक अम्ल, ठीक है, अल्फा अमीनो आइसो कैप्रोइक अम्ल कहते हैं, जिसका सूत्र आपको उधर दिखाई दे रहा है, ठीक है। क्या है तो क्या होता है, सी एच थ्री का whole twelve, C H C H two C H N H two और सी डबल ओ एच, ये हो गया आपका अल्फा अमीनो। दूसरा आपका होता है आइसोल्यूसिन, इसे कहते हैं अल्फा अमीनो बीटा मेथिल और एन वेलेरिक अम्ल, अल्फा अमीनो बीटा मेथिल और एन वेलेरिक अम्ल। सूत्र क्या हो जाएगा, C H three C H two C H और सी एच थ्री ब्रैकेट में C H C double O H, इसी कार्बन से आपका एन एच टू ग्रुप भी लगा होगा, ठीक है। थर्ड है आपका वैलिन, तो इसको कहते हैं alpha amino isovaleric acid, alpha amino isovaleric acid, C H three का होल टू है C H C H N H two और सी डबल ओ एच, हो जाएगा आपका वैलिन। नेक्स्ट आपका क्या आता है फोर्थ, फोर्थ आपका आता है फेनिल एलानिन, जिसको कहते हैं alpha amino beta phenyl propionic अम्ल, ठीक है, C six H five C H two C H N H two और सी डबल ओ एच। फिफ्थ आपका आ जाता है थ्रियोनिन, क्या आ जाता है थ्रियोनिन, इसको कहते हैं alpha amino beta hydroxy N butyric acid, beta amino alpha amino N alpha amino beta hydroxy N butyric acid, C H three C H bracket में ओ एच आ जाएगा, सी एच फिर ब्रैकेट में एन एच टू और आपका सी डबल ओ एच। तो ये दस हैं लगभग, इनको आपको याद कर लेना अच्छे से, ठीक है, नाम और इनका फार्मूला।
सिक्स आपका आ जाता है मेथियोनिन, इसको कहते हैं अल्फा अमीनो और gamma gamma methyl thio, gamma methyl thio, methyl thio N butyric acid. ये होता है आपका सी एच थ्री और इसमें क्या लगा रहता है आपका एच एस ग्रुप लगा रहता है, ठीक है। C three S C H two, C H two S N H two और सी डब्ल्यू एच। सेवन आपका आ जाता है ट्रिप्टोफैन, इसको कहते हैं अल्फा अमीनो बीटा इंडोल प्रोपियोनिक अम्ल। तो ये हो जाएगा आपका इतना, ये इसमें लगा रहेगा, बाकी C H two C H N H two और सी डब्ल्यू एच आपका आ जाएगा। आठ एट आ जाता है आपका लाइसिन, इसको कहते हैं अल्फा बीटा डाई अमीनो कैप्रोइक अम्ल। सूत्र होता है N H two C H two का होल फोर, यानी कि चार बार C H two C H two group लगा रहा होगा, ठीक है, सी एच और N H two C double H. ये हो गए आपके आठ, दो तीन इसमें और हैं, दो दे रखे हैं। नौ आपका है आर्जिनिन, इसको कहते हैं अल्फा अमीनो और delta delta guanido N valeric valeric अम्ल, N H C double bond C single bond N H two N H C H two का होल थ्री, यानी कि सी एच टू आपका कितनी बार लिखा होगा, सी सी एच टू लिखा होगा तीन बार, सी एच एन एच टू और C double H. Next ten आपका आ जाता है histidine, alpha amino alpha imid imidazole propionic अम्ल, ठीक है। तो इसमें आपका यहाँ एन एच लगा रहा होगा और ये एन लगा रहा होगा, बाकी C H three C H N H two और सी डबल एच। तो ये टेन आपके कैसे एसेंशियल अमीनो एसिड है, ठीक है, कैसे इसेंशियल अमाइनो एसिड जिनको आपको याद करना है। सा सा में पूछा था अमीनो अम्लों का शरीर शरीर क्रियात्मक महत्व, ठीक है, physiological importance of amino acid, शरीर क्रियात्मक महत्व क्या है इनका, पढ़ लो थोड़ा सा दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ से कह रहा है शरीर के विकास और वृद्धि के लिए अमीनो अम्ल अति आवश्यक होते हैं, यानी कि हमारा जो शरीर है उसकी डेवलपमेंट और ग्रोथ के लिए कैसे होते हैं, बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होते हैं, ठीक है। हमारा शरीर इन अमीनो अम्लों का संश्लेषण नहीं कर पाता, ये हमारे शरीर के अंदर नहीं बनते हैं, ठीक है, इसलिए ये भोजन में प्रोटीन के रूप में बाहर से प्राप्त किए जाते हैं। जो हम प्रोटीन खाते हैं उसके रूप में अमीनो अम्ल हमारे शरीर में बाहर से प्राप्त किए जाते हैं। जब प्रोटीन शरीर में पहुंचता है तब ये जल अपघटित होकर विभिन्न अमीनो अम्ल देते हैं। प्रोटीन हमारे शरीर में पहुंचता है, वो अपघटित होकर जल के साथ टूटकर अमीनो अम्ल देते हैं। ये अमीनो अम्ल ये अमीनो अम्ल रुधिर वाहिकाओं द्वारा रक्त में अवशोषित हो जाते हैं, ठीक है। जो हमारे ब्लड वेसल्स होती हैं उनमें ब्लड के साथ में एक जगह से दूसरी जगह चले जाते हैं और क्या हो जाते हैं, वो अवशोषित हो जाते हैं और रक्त प्रवाह के साथ विभिन्न अंगों में पहुंच जाते हैं, ठीक है। एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाते हैं और प्रोटीन जन प्रोटीन बनाते हैं। क्या करते हैं, प्रोटीन बनाते हैं। जंतु प्रोटीन वनस्पति प्रोटीन की अपेक्षा उत्तम होते हैं। जो प्रोटीन आपको जंतुओं से प्राप्त होती है वो वनस्पतियों की अपेक्षा कैसी होती है, उत्तम होती है, अच्छी होती है, क्योंकि इनमें आवश्यक अमीनो अम्लों की मात्रा अधिक होती है। जो जंतु प्रोटीन होती है उसमें पहले से अमीनो अम्ल उसके अंदर बने हुए होते हैं, तो इसलिए जंतु जंतु जो प्रोटीन है वो कैसी होगी, आवश्यक होगी, ठीक है। जंतु प्रोटीन कैसी होती है, वनस्पति की अपेक्षा उत्तम होती है, इसीलिए लोग जंतु प्रोटीन को खाना करते हैं, खाना ज़्यादा पसंद करते हैं, मांस, मीट, मछली, ये सभी, ठीक है। तो ये तो था आपका आज का अमीनो अम्लों का जो भी है संश्लेषण ट्रेकर और स्ट्रेकर और कूप विधि द्वारा, ठीक है। उसके साथ में और भी थे इसके अमीनो अम्ल क्या होते हैं, आवश्यक अमीनो अम्ल क्या है, अमीनो अम्लों का शरीर क्रियात्मक महत्व लिखिए। तो ये तो था आज का आपका फिफ्थ क्वेश्चन। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए thank you, और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ठीक है।